Hello students, कैसे हैं आप? तो आज इस वीडियो में मैं आपको प्रेजेंट continuous टेंस सिखाऊंगी। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि continuous टेंस का मीनिंग क्या होता है। Continuous टेंस को हम इम्परफेक्ट टेंस और प्रोग्रेसिव टेंस भी कहते हैं, यानी कि कंटिन्यूस का मीनिंग होता है लगातार। उसके बाद प्रेजेंट continuous टेंस क्या होता है? प्रेजेंट continuous टेंस वो टेंस होते हैं जिसमें कार्य के चलते रहने का बोध हो, जैसे कि we are studying English now, यानी कि हम अभी इंग्लिश पढ़ रहे हैं, यानी कि अभी की बात हुई है, एट प्रेजेंट की बात हुई है, तो वो कौन से टेंस होते हैं? प्रेजेंट continuous टेंस, यानी कि आप वहाँ पे प्रेजेंट continuous टेंस का यूज़ करोगे। ओके, और आप प्रेजेंट continuous टेंस की पहचान कैसे करोगे, तो इधर देखिए। तो स्टूडेंट्स, जिस वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ, रहे हो, आता हो, तो वो कौन से टेंस होते हैं? प्रेजेंट continuous टेंस। और इस टेंस में जो भी सेंटेंसेस होंगे उसमें आप इज, एम और आर का यूज़ करोगे। अगर सब्जेक्ट के बाद आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हो तो उसके साथ आप आई एन जी लगाओगे, यानी कि आपके पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, मान लीजिए प्ले, तो आप प्ले के साथ लगाओगे आई एन जी, यानी कि वो क्या बन जाएगा? प्लेइंग। ओके, और आप आई के साथ एम लगाओगे। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो उसके साथ आप इज़ का यूज़ करोगे। किसका करोगे? इज़। और अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो उसके साथ आप आर का यूज़ करोगे। अगर सब्जेक्ट प्लूरल है, ठीक है, तो आप उसके साथ आर का यूज़ करोगे। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक लाइन लिखी, मैं खेल रहा हूँ। क्या लिखी मैंने? मैं खेल रहा हूँ। मैं को क्या कहेंगे? आई। आई के साथ क्या लगाना है? एम। ठीक है, और खेलने को हम क्या कहते हैं? प्ले, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है प्ले, और उसके साथ आप क्या लगाओगे? आई एन जी, यानी कि प्लेइंग। तो क्या बन गया ये? I am playing. Okay, मैं खेल रहा हूँ, रहा हूँ है तो ये कौन सा टेंस हुआ? प्रेजेंट continuous टेंस। ओके, यानी कि मैं खेल रहा हूँ, I am playing. ये था हमारा अफर्मेटिव सेंटेंसेस, यानी कि साधारण वाक्य जिसमें कि नॉट और क्वेश्चन मार्क नहीं होता। और नेक्स्ट है हमारे पास नेगेटिव सेंटेंसेस, यानी कि इज, एम और आर के साथ नॉट लगाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं नहीं खेल रहा हूँ। क्या लिखा मैंने? मैं नहीं खेल रहा हूँ। मैं आई, खेलने को हम क्या कहते हैं? प्लेइंग। और रहा हूँ है यानी कि प्रेजेंट continuous tense है, प्ले यानी कि प्लेइंग हो गया, I N G आएगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ, ठीक है। आई के साथ एम, नेगेटिव सेंटेंसेस है यानी कि नहीं लगा है तो नॉट आएगा यहाँ पे, ठीक है। I am not playing यानी कि मैं नहीं खेल रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आते हैं हमारे पास इंटरोगेटिव सेंटेंसेस, यानी कि इसमें इज एम आर सब्जेक्ट के पहले लगाते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल, क्या वह खेल रहा है, ये है इंटरोगेटिव सेंटेंसेस यानी कि इसमें क्वेश्चन मार्क लगा है और क्या लगा है यहाँ पे, ठीक है। तो इसको हम देखते हैं, क्वेश्चन मार्क तो क्वेश्चन मार्क, खेलने को हम क्या कहते हैं? प्ले, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या बताया था, I N G आता है साथ में, तो ये क्या बन जाएगा? प्लेइंग, ठीक है। और रहा है तो पता है, रहा है तो प्रेजेंट continuous tense होगा, ओके। वह ही, और मैंने क्या कहा था कि इज, एम और आर सब्जेक्ट के पहले लगते हैं, ये सब्जेक्ट है तो इससे पहले क्या लगेगा? इज। क्या कहा था मैंने, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो उसके साथ इज आता है, यानी कि ही क्या है? सिंगुलर है, ओके। नेक्स्ट है uses of present continuous tense, यानी कि प्रेजेंट continuous tense कहाँ कहाँ यूज़ होते हैं, तो हम अब वो सीखेंगे, ओके। तो इधर देखिए, तो फर्स्ट है to talk about activities that are going on at the time of speaking, यानी कि at the time of speaking जब हम बोल रहे हैं तब जो एक्टिविटीज़ होती हैं और उनके बारे में जब हम बात करते हैं तो वो कौन से टेंस में होंगी? प्रेजेंट continuous tense में हम वो बात कहेंगे। For example, Rajesh is standing beside a wood fire, यानी कि जो राजेश है वो लकड़ी की आग के पास खड़ा है। अब हम बता रहे हैं, ठीक है, तो तब वहाँ present continuous tense at present की बात हो रही है कि राजेश लकड़ी की आग के पास खड़ा है, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, Rajesh is standing beside a wood fire, तो वहाँ पे हम प्रेजेंट continuous tense का यूज़ करेंगे। तो सेकेंड यूज़ है इसका to talk about activities that happen regularly but only for a short और लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम, यानी कि उन एक्टिविटीज़ के बारे में बात करने के लिए जो रेगुलरली होती हैं लेकिन कुछ समय के लिए, ठीक है। यानी कि for example, We are just preparing for the wedding. Wedding हम को क्या कहते हैं? शादी, ठीक है, यानी कि हम अभी शादी की तैयारी कर रहे हैं। प्रिपेयरिंग को हम क्या कहेंगे? तैयारी, ठीक है। वी आर जस्ट, जस्ट यानी कि अभी, अभी की बात हुई है तो जस्ट, ओके। वी को क्या कहते हैं? हम, यानी कि हम अभी शादी की तैयारी कर रहे हैं। नेक्स्ट यूज़ है तो talk about the future if we add a future word, यानी कि जब हम फ्यूचर के बारे में बात कर रहे हैं और साथ में हम फ्यूचर का वर्ड ऐड कर दें तो वहाँ पे भी हम प्रेजेंट continuous टेंस यूज़ करते हैं। For example, we are going to visit our grandma next year, यानी कि हम अगले साल अपनी दादी से मिलने जा रहे हैं। नेक्स्ट ईयर यानी कि ये क्या है, एक फ्यूचर वर्ड है, हम फ्यूचर की बात कर रहे हैं, अगले साल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम प्रेजेंट continuous टेंस का यूज़ करेंगे। तो इसका मीनिंग क्या हुआ? हम अगले साल अपनी दादी से मिलने जा रहे हैं। ओके स्टूडेंट्स, आई होप ये यूज़ आपको समझ आ गए होंगे। तो आगे है टाइम एडवर्बियल्स। तो स्टूडेंट्स, फर्स्ट टाइम एडवर्बियल है हमारे पास नाउ, और नाउ का मतलब होता है अभी। और नेक्स्ट टाइम एडवर्बियल है हमारे पास एट द मोमेंट, यानी कि इस समय। और नेक्स्ट है एट प्रेजेंट, यानी कि वर्तमान में। और नेक्स्ट है टू नाइट, यानी कि आज रात। और नेक्स्ट है टुडे, यानी कि आज। नेक्स्ट है जस्ट, जस्ट का मतलब होता है केवल। और नेक्स्ट है दिस प्लस टाइम, यानी कि दिस मोमेंट और दिस वीक भी हम कह सकते हैं, ओके। और नेक्स्ट है एट द टाइम, यानी कि उस समय पर। नेक्स्ट है लुक, यानी कि देखो। नेक्स्ट है लिसन, यानी कि बात सुनो। नेक्स्ट है वॉच आउट, यानी कि ध्यान रहे। नेक्स्ट है नाउ अडेज, यानी कि आजकल। और ये थे हमारे सारे टाइम एडवर्बियल्स, और आई होप आपको समझ आ गए होंगे। और आप इन टाइम एडवर्बियल्स को यूज़ करिए अपने डेली लाइफ में और आपको प्रेजेंट continuous टेंस समझ आ जाएगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स।